सरफराज को मिनी ऑक्शन में ipl टीम नहीं मिली, लेकिन राजकोट टेस्ट के बाद उन्हें कई फ्रेंचाइजी द्वारा चुना जा सकता है। टेस्ट में प्रदर्शन उनके लिए फिर से टी ट्वेंटी का दरवाजा खोल सकता है। सूत्रों के मुताबिक कम से कम तीन ipl फ्रेंचाइजी सरफराज को टीम में लेने की इच्छुक है। राजकोट टेस्ट में इंग्लैंड के खिलाफ सरफराज की बासठ रन और नाबाद अड़सठ रन की दो पारियों ने ipl फ्रेंचाइजी की आंखें खोल दी। उनका मानना है कि जो लड़का लाल गेंद cricket में इतनी आक्रामक बल्लेबाजी कर सकता है, वो सफेद गेंद cricket में जरूर तूफान मचा सकता है। हालांकि पिछली मिनी नीलामी में सरफराज को कोई फ्रेंचाइजी नहीं लेना चाहती थी। अगरकर परिवार की तरह ipl फ्रेंचाइजियों को भी सरफराज में कोई दिलचस्पी नहीं थी। राजकोट में उनकी दोहरी पारी के बाद उन्हें भी बैठने पर मजबूर होना पड़ा। सूत्रों के मुताबिक कम से कम तीन फ्रेंचाइजी मुंबई के बल्लेबाज को साइन करने में रुचि रखती है। इस लिस्ट में कोलकाता नाइट राइडर्स भी शामिल है। बाकी दो फ्रेंचाइजी चेन्नई सुपर किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर हैं। kkr के मेंटर gautam gambhir ने फ्रेंचाइजी अधिकारियों को सरफराज को शामिल करके बल्लेबाजी क्रम को मजबूत करने की सलाह दी। पांच बार की ipl चैंपियन चेन्नई उनके लिए छलांग लगा सकती है। महेंद्र सिंह dhoni ने भी हरी झंडी दे दी है। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन घंटी दबाना।